द्वार का सागरपुर के लोगों ने मुझे बुलाया था वहाँ पे मैं आज गई और वहाँ के हालात बहुत बुरे हैं जगा जगा पे सारी की सारी सडके तूटी पड़ी है कूडा पड़ा है, गंदगी हो रखी है और पानी का तो हाल मत पूछी है या तो लोगों के घरों में पानी नहीं आ रहा है और अगर आ रहा है तो वो ऐसा काला पानी आ रहा है या फिर पीला पानी आ रहा है सीवर का गटर का पानी आ रहा है हर साल 2015 के बाद हम बार बार सुनते आएं कि बस इस साल पानी की विवस्ता ठीक हो जाएगी हर घर से नल से पानी मिलेगा आरो का पानी मिलेगा ये है क्या आरो का पानी ये काला पानी दिवाली का तोफ़ा दिल्ली सरकार दुआरा दिया जा रहा है लोगों को कितनी शरम की बात है कि जब अपना घर बनानी की बारी आती है, मुख्यमंत्री का आवास बनानी की बारी आती है, सरकारी पैसे से बनानी की बारी आती है, तो water sanitation supply system 15 करोड का लगाया जाता है सिर्फ एक मुख्यमंत्री के घर में और लोगों को मरने के लिए छोड़ावा है, ये पानी कौन पी सकता है, आज मैं मुख्यमंत्री आतीशी मार लेना जी के घर आई हूँ, मैं उन्हें ये पानी सैंपल की तौर पे भेट करने आई हूँ, वो ये पानी पीए, इससे वो नहाए और अपने पापों से मुक्त हों, बहुत ज़्यादा शरम की बात है और मैं चितावनी देखती हूँ मुख्यमंत्री को जो की वाटर मिनिस्टर भी है, अगर ऐसा ही पानी आता रहा, तो यहाँ पे पूरा का पूरा टैंक कर इस पानी का भर के लेकर आउंगी, और यहीं पे वो पानी मैं डालूंगी, बहुत ज़्यादा गलत हो रहा है, और इससे सि 15 days में महलत देती हूँ, 15 days में पूरी दिल्ली में जहां-जहां कूरा पड़ा उसको साफ करो, जहां-जहां सडके खोधी पड़ी हैं उनको ठीक करो, और इस तरीके के पानी, जो की पशु भी नहीं पी सकते, इससे दिल्ली को मुक्त करो और पानी साफ करो झाल बाव झाल झाल